बिहार सरकार ने प्रदोशन की समस्या खतम करने के लिए बड़ा फैसला लिया है नितिश सरकार ने कैविनेट की बैठक के दोरान वर्ष 2021 से पतना में डीजल ओटो के परिचालन पर रोक लगा दिया है ये फैसला 31 जनवरी 2021 से लागू होगा फैसला लागू होने के बाद पतना में डीजल ओटो पर पुरी तरह से बैन हो जाएगा इसके साथ ही 31 मार्च 2021 से पतना से सटे दानापूर फुलवारिक हगोल नगर परिशत में भी ऐसे ओटो के परिचालन पर बैन रहेगा कैबिनेट की बैठक में बिहार सच इंधन योजना 2019 को मंदूरी दी गई थी इस बैठक में ये पैसल लिया गया है कि साल 2021 से CNG और बैटरी वाले ओटो ही पतना समेश आसपास के इलावके में चलेंगी कैबिनेट की बैठक में कुल 12 एजंडों पर मुहर लगी नितिश कैबिनेट के इसके साथ ही पतना नगर निगम दानापूर फुलवारी शरेफ खगोल दानापूर परिशत में 15 साल से दाधा पुराने सभी कमर्शल वानों के परिचालन को तातकालिक प्रभाव से औरं में बैठक भुलाई थी बिहार कैबिनेट के अन्य फैसले में निगम और बोड के कर्मियों का कडी ऐ बढ़ाने का भी फैसला लिया गया हैन इसके तहप छता वेतन मान पा रहे बोर्ड निगम के कर्मियों का डिये बढ़ा कर 154 पीचिजी से 144 पीचिजी कर दिया गया है नेक्स्ट नाइन न्यूज भोशपुरिया के सब्सक्राइब करी अले टेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दावाई